आज हम पढ़ेंगे एक स्टोरी जिसका नाम है लिटल फ्रॉग इन दे वेल यानि नन्ना मेंड़क एक कुएं में तो चलिए मिलकर पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं My good friends, imagine if you were to live at the bottom of a deep dark well यानि मेरे अच्छे दोस्तों जरा सोचिए अगर आपको किसी गहरे अंधेरे कुएं में रहना पड़ जाए What kind of a world would you see? आपको किस तरह की दुनिया वहाँ नजर आएगी? There was a little frog who lived at the bottom of a deep dark well एक छोटा सा मेंड़क था जो एक बहुत गहरे और अंधेरे कुएं के पिलकुल नीचे करके रहता था Now let us go down there and see what kind of a world he had चलिए हम सब नीचे उतरते हैं और देखते हैं के उसकी दुनिया किस तरह की थी It was a very old well filled with shallow water at the bottom Shallow यानि बहुत कम यानि जो बहुत गहरा ना हो वो एक बहुत पुराना कुएं था और उसके निचले हिस्से में जो पानी था वो इतना गहरा नहीं था The walls of the well were all covered with wet moss कुएं की दीवारें गीली काई से धकी हुई थी When the little frog was thirsty, he drank When the little frog was thirsty, he drank a little bit of the well water And when he was hungry, he ate some insects जब नन्ने frog को प्यास लगती तो वो कुएं से कुछ पानी पी लेता और जब उसे भूक लगती तो वो कुछ कीरे मकौडे खा लेता When he was tired, he lay on a little rock at the bottom of the well And looked up at the sky above him और जब वो थक जाता तो कुएं के बिलकुल नीचे एक पथर पर वो लेट जाता और उपर आसमान को देखता Sometimes he saw passing clouds कभी कबार उसे बादल गुजरते हुए दिखाई देते He was very happy and satisfied वो बहुत खुश और मुतमें था यानि वो सब उसके लिए काफी था The little frog had been living at the bottom of this old well since he was born ये छोटा मेंड़क जब से पैदा हुआ था तब से इस पुराने कुएं के बिलकुल नीचे के हिस्टे में निचले हिस्टे में रह रहा था He had never been to the outside world वो कभी भी बाहर की दुनिया में गया ही नहीं था Whenever a bird or birds flew by and stopped at the edge of the well the little frog always looked up and bragged Hello! Why don't you come down here and play with me? जब कभी भी कोई एक चिड़िया या एक से ज़्यादा चिड़िया वहां से उरती हुई जा रही होती और कुएं के सिरे पर रुकती तो छोटा मेंड़क हमेशा उपर को देखता और शोख अंदाज में उनको हेलो कहता और उनसे ये कहता कि तुम नीचे क्यों नहीं आती हैं और मेरे साथ आकर खेलती हैं It's so pleasant down here यहां नीचे तो बहुत अच्छा महौल है यानि यहां बहुत मज़ा आता है Look, I have cool water to drink and countless insects to eat देखो मेरे पास पीने के लिए ठंडा पानी है और बहुत से कीडे मकोडे हैं खाने के लिए Come down, नीचे आओ At night I can watch the twinkling stars and sometimes I can see the beautiful moon too रात को मैं चमकते हुए सितारों को देख सकता हूँ और कभी कबार मैं खूबसूरत चांद को भी देखता हूँ देख सकता हूँ Sometimes the birds would tell the little frog Hi little frog, you see The outside world is much bigger and nicer माफ की जिगा birds से मुराद है परिंदे यानि चिडियां और कवे वगईरा मुखतलिफ किसम के जो परिंदे होते हैं तो वो birds जो कुएं के पास गुजरते थे या कभी उसकी किनारे पर रुकते थे और जिनको मैंडिक अपने पास बुलाता था कभी कभार वो परिंदे उस मैंडिक को चोटे मैंडिक को ये बताते थे और इस तरहां से कहते थे Hi little frog ऐसा है कि ये बाहर की जो दुनिया है वो काफी बड़ी और ज्यादा अच्छी है It's many times more beautiful than your little well at the bottom और ये जो तुमारे चोटे से कुएं का नीचे का हिस्सा है यानि जहां तुम रहते हो बाहर की दुनिया उसे कई गुना जादा खुबसूरत है But the little frog would not believe them लेकिन जो छोटा मेंडिक है उसे उनकी बात का यकीन नहीं आता था Don't lie to me मुझसे जूट मत बोलो I don't believe there is any place that could be better than here मैं इस बात का यकीन ही नहीं कर सकता कि जहां मैं रह रहा हूं इससे भी बेतर कोई जगह हो सकती है Gradually all the birds began to dislike him आइस्ता इस्ता सब परिंदे उससे नफरत करने लगे उससे नापसंद करने लगे They thought he was too stubborn and stopped talking to him वो ये समझने लगे कि वो बहुत ज़्यादा धीट है और फिर उन्होंने उससे बात करना छोड़ दी Stubborn धीट या जिद्धी को कहते हैं The little frog could not understand why nobody liked to come down to his nice place उस छोटे सिमेंड़ को इस बात की समझ ही नहीं आती थी कि कोई भी वहाँ नीचे उसके पास क्यों नहीं आना चाहता जैसा कि उसके नजदीक वो जगा बहुत अच्छी थी यानि वो ये समझता था कि वो बहुत ही अच्छी जगा पर रह रहा है एक दिन एक पीले रंग की चिडिया उस कुएं के किनारे पर आकर रुकी वो चोटा मेंड़क बहुत ज़्यादा खुश हुआ उसने चिडिया को सलाम किया और बहुत जोशो खुरोश से उसे अपने पास बुलाया और वो मेंड़क उस चिडिया से इस तरहां बात करने लगा पीली चिडिया ने एक लफ़ भी ना कहा और वहां से उरकर चली गई the next day the yellow sparrow came again and the same thing happened अगले दिन भी वो पीली चिडिया उधर आई और वही बात दुबारा हुई it went on for six days और ये सब छे दिन इसी तरहां से होता रहा on the seventh day the yellow sparrow finally said little frog may I show you the outside world साथवे दिन पीली चिडिया ने बिलाखे मेंडिक से इस तरहां से कहा चोटे मेंडिक क्या मैं तुम्हें बाहर की दुनिया दिखा हूं but the little frog refused the offer लेकिन उस छोटे मेंडिक ने इस offer को या तजवीज को मना कर दिया माफ कीजिगा इस offer से इंकार कर दिया finally he माफ कीजिगा finally the yellow sparrow became angry बिलाखे वो जो पीली चिरिया थी उसे उसा आ गया he flew down to the bottom of the well picked up the little frog on his back and flew out of the well वो ओड कर उस कुएं के बिलकुल निशले हिसे तक पहुँच गई उस छोटे मेंडिक को उसने अपनी कमर पर उठाया और उसे उडा कर कुएं से बाहर ले आई oh the little frog exclaimed how is it that the outside world is so big चोटे मेंडिक ने हैरत से कहा oh aisa कैसे है कि ये बाहर की दुनिया इतनी बड़ी है he had been in the bottom of his dark well for so long that the bright sunshine made his eyes blink shut and he could hardly open his eyes to see वो इतने ज्यादा अरसे से अपने अंधेरे कुएं के निचले हिस्से में रहता रहा था कि तेज धूब की वज़ा से उसकी आंखे बंद हो रही थी और वो बड़ी मुश्किल से उन्हें खुला रखने की कोशश कर रहा था ताके वो कुछ देख सके और फिर बिलाखर जब बिलाखर जब वो अपनी आंखे खोलने के काबल हुआ तो उसे अपने गिर बहुत सी चीज़ें दिखाए दी अरे ध्यान से इस अजीब सी चीज से टक्रा मत जाना ये ऊंची नीची हरे रंग की चीज़ें क्या हैं? ये येलो स्पैरो लाफट हैपली हाँ हाँ थीज़ें आप मांटेंस और वैलीज पीली चिरिया खुशी से हसने लगी और उसने हसते हुए कहा कि ये पहाड और वादियां है दुनिया में बहुत से पहाड हैं? तो चिरिया ने कुछ बड़े पहाडों के नाम लिये जैसे के हिमलाया, स्विस अल्प्स और रॉकीज़ें जब वो पहाडों के उपर से उरते हुए जा रहे थे तो अगले मंजर ने चोटे मेंडग को और भी जदा हैरान कर दिया ये चांदी सी चमकती हुई लंबी सी चीज़ क्या है? ये एक दर्या है पीली चिडिया ने जवाब दिया तो वहाँ वो बड़ी सी नीले रंग की चीज़ क्या है? वो समंदर है पीली चिडिया ने जवाब दिया उस दर्या और समंदर में कितना पानी है ये मेरे कुएं से कितने बड़े है और उस चोटे से मेरे को ये एहसास होने लगा कि उसका जो कुएं था वो कितना चोटा था लेट्स गो डाउन, ओके? चलो नीचे चलते हैं, ठीक है? पीली चिडिया ने नन्ने मेंडिक को जमीन पर रखा और वहां से उरकर चली गई चोटा मेंडिक उचल कर घास पर आगे और वहां उसने बहुत से रंगों के खुबसूरत फूल देखे उसने कभी इतने खुबसूरत फूल नहीं देखे थे और नहीं कभी इतने खुबसूरत खुश्बुहें सूंगी थी वो आगे जाता चला गया और फिर वो एक जंगल में दाखिल हो गया जब वो उस जंगल के अंदर पहुंचा और उसने उपर देखा तो उसे बहुत से उंचे उंचे दरख नजर आए और जब उसने नीचे देखा तो उसे मुख्तलिफ किसम के फल नजर आए जो जमीन पर गिरे हुए थे उसने एक सेब उठाया और उसे चखा वाँ, so sweet वाँ, ये कितना मीटा है और फिर उसने चिडियों के परिंदों के गानों की आवाज सुनी प्यारी सी गुल लहरियां चलांगे लगा रही थी बंदर शाखों पर जूल रहे थे और हिरन तेजी से इधर उधर भाग रहे थे इस पहली तस्वीर में आप देख सकते हैं गुलेरी है जो जम्प करने ही वाली है इसी तरह से ये एक बंदर एक टहनी से एक शाख से दूसरी शाख तक जम्प करके जा रहा है और यहां कुछ हिरन जो हैं वो उचल कूट कर रहे हैं इस मदमून के नेक्स पार्ट को अगली वीडियो में कम्प्लीट करेंगे आप इस वीडियो को रीप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश जारी रखिए